स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से अगर आपको इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो आप किस तरह से उसमें स्क्वायर्स को काउंट करेंगे, क्योंकि मोस्टली ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके पास कोई भी इस तरह का कोई क्वेश्चन दिया गया तो सबसे सिंपल यही आपके पास हो सकता है। तो इसको आप किस तरह से काउंट करेंगे? तो जब भी आपको ये चीज दिख जाए कि इस तरह से आपके दोनों साइड को जो कॉलम्स बन रहे हैं, ठीक है, इस साइड को और इस साइड को जो कॉलम्स आपके बन रहे हैं अगर वो सेम है, जैसे आपके पास यहां से यहां तक कितने कॉलम बन रहे हैं, आपके दो कॉलम बन रहे हैं, और यहां से यहां तक भी आपके दो ही कॉलम बन रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आप इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे? आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे देखना है एक कॉलम बन रहा है, ये दूसरा कॉलम बन रहा है, आपको यहाँ पे वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर कर देना है। जो भी आंसर आपका निकल के आएगा वो इसमें टोटल स्क्वायर्स आपके आ जाएंगे। तो क्या आ जाएगा, one plus four which is equal to five. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, यानी कि इस आपके बॉक्स में या इस आपके फिगर में टोटल पांच स्क्वायर्स बन रहे हैं। उसके बाद हम इससे थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है, यहाँ पे हमारे पास एक दो तीन स्क्वायर इस साइड को है और तीन ही कॉलम इस साइड को है, यानी कि दोनों साइड बराबर है। तो इसको कैसे करेंगे, कितने पोर्शंस बन रहे हैं, एक दो और तीन बन रहे हैं, तो वन का स्क्वायर प्लस आपका टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे थ्री का स्क्वायर आ जाएगा, which is equal to one plus four plus nine और नौ चार तेरह और एक चौदह, यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। फोर्टीन स्क्वायर इसमें टोटल बनेंगे। और अगर इसी तरह से आपको यहाँ पे, यहाँ पे तो चलिए आपका स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको रेक्टेंगल दी हो तब भी आपका सेम यही आपका रूल यूज होगा, ठीक है, यही ट्रिक आप यूज कर सकते हैं। अगर इस साइड को भी आपके सेम कॉलम बन रहे हैं और इस साइड को भी, चाहे यहाँ पे रेक्टेंगल है, यहाँ पे हमारे स्क्वायर्स हैं, लेकिन रेक्टेंगल होती तब भी सेम यही ट्रिक आप यूज कर सकते हैं। तो इससे बड़ा आता जाएगा, ठीक है। अगर कॉलम आपके ऐसे ही सेम है तो आप इस तरह से उनको ऐड करके उनके कॉलम्स गिन के इनको आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए अब दूसरे टाइप के क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अब इसमें देखिए आपके पास क्या है, दोनों साइड के कॉलम्स अलग हैं, यहाँ पे आपके तीन हैं और यहाँ पे आपके दो हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको किस तरह से सोल्व करना है, सबसे पहले आप इस साइड को काउंट करेंगे, वो जितना भी निकल के आएगा आप उसको यहां पर लिखेंगे, मल्टीप्लाई में आपके इस साइड को कितने कॉलम्स बन रहे हैं वो लिखे जाएंगे, थ्री मल्टीप्लाई बाई टू। अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस कर देना है। अब यहां से देखिए यहां पर आपका वन जब तक ना आ जाए जब तक आपको ऐसे ही आगे इसको लेके जाना है। तो यहाँ पे देखिए इसमें से आपको माइनस वन माइनस वन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री में से अगर माइनस वन कर दें टू आ जाएगा, मल्टीप्लाई यहाँ पे टू में से वन माइनस कर दें तो वन आ जाएगा। तो यहाँ पे जब हमारे पास लास्ट में वन आ जाएगा वहां पे आपको इसे रोक देना है और फिर जो भी इसको सॉल्व करके आएगा वो टोटल इसमें स्क्वायर्स या रेक्टेंगल्स आपको जो भी दिया होगा वो आपका आंसर होगा। तो यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस क्या आ जाएगा two which is equal to eight. तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए अब इससे बड़ा थोड़ा सा क्वेश्चन हम लेते हैं। इस साइड में आपके पास कितने कॉलम्स हैं? एक, दो, तीन, चार और पांच। इस साइड को हमारे पास टोटल पांच कॉलम्स हैं, लेकिन इस साइड को ओनली हमारे पास तीन कॉलम्स हैं। किस तरह से हम सॉल्व करेंगे? फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री, जैसे हमने यहाँ पे किया, इस साइड को कितने हैं तीन, मल्टीप्लाई इस साइड को कितने हैं आपके पास टू। सेम यहाँ पर भी हम वैसे ही करेंगे, वन, यहाँ पे देखिए फाइव है, यहाँ पे हमारे पास टोटल कॉलम्स तो फाइव मल्टीप्लाई इस साइड को हमारे पास तीन है, प्लस यहाँ पे क्या करेंगे, अब इनमें से एक एक हम माइनस कर देंगे, जब तक यहाँ पे लास्ट में वन नहीं आता तब तक इसी तरह से हम करते जाएंगे। Four multiply by two plus यहाँ पे उसके बाद क्या आ जाएगा आपके पास three multiply by one which is equal to fifteen plus eight plus three. तो यहाँ पे कितना हो जाएगा eighteen plus eight which is equal to twenty six. यानी कि इसमें अगर हम काउंट करें तो टोटल हमारे पास जो स्क्वायर्स या रेक्टेंगल्स कुछ भी हो सकता है, उनकी टोटल जो आपकी आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगी। तो इस तरह का अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से उसको कर पाएंगे। चलिए उसके बाद हम एक और क्वेश्चन करते हैं। हमने एक पहले भी रीजनिंग वाली वीडियो की थी, उसमें हमने ट्राइंगल्स को काउंट करना सीखा था। तो एक बार मैं फिर से आपको थोड़ा सा वहां जो हमने सीखा था वो बता देता हूं कि मान लीजिए ये आपके पास क्या है, एक ट्राइंगल है, ठीक है। तो इसमें हम सभी को पता है कि सिर्फ एक ट्राइंगल दिख रही है, लेकिन जैसे ही हम यहाँ पे कोई भी एक लाइन इसके ऊपर यहाँ पे सेंटर से लगा देते हैं या कहीं से भी लगा देते हैं तो इसमें जो टोटल ट्राइंगल्स बन जाएंगी वो कितनी बन जाएंगी, तीन। एक वीडियो हमने की थी उसमें एक्सप्लेनेशन के साथ बिल्कुल आपको समझाया था, ट्रिक बताई थी। अब उसी तरह से अगर एक और हम ट्राइंगल ले लें और इसमें इस तरफ से हम लगा दें तभी ये सेम चीज बन रही है, तभी इसमें आपकी तीन ट्राइंगल्स बनेंगी, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर भी तीन आपकी ट्राइंगल्स बन रही है, यहाँ पर भी तीन। अब देखिए क्वेश्चन आपसे ऐसा तो नहीं पूछा जाएगा, आपकी किस्मत अच्छी है तब तो चलिए पूछ लिया जा सकता है, लेकिन क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो इस तरह से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अब देखिए अगर आपको ये ट्रिक्स नहीं आती हैं, अगर आपने इनको अच्छे से नहीं किया है, प्रैक्टिस नहीं किया है तो आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर अच्छे से प्रैक्टिस की है तो आप कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये मान लीजिए फिगर है और यहाँ पे आपको बोला जाएगा कि आप ट्राइंगल्स कितनी है इस फिगर में वो काउंट कीजिए। तो देखिए इस तरह से सबसे पहले अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो देखिए सबसे पहले हम इस सेंटर लाइन को ले लेंगे, ठीक है। तो ये इसका डायमीटर है सर्कल का, इसके नीचे वाली कितनी ट्राइंगल्स हैं सबसे पहले हम उनको काउंट करना शुरू करेंगे। तो अब देखिए सबसे पहले हमारे पास इस लाइन के ऊपर अगर आप हम देखें तो इसके नीचे वाले पोर्शन में सिर्फ हमारे पास यही एक ट्राइंगल बन रही है, ठीक है। अगर हम इसको गिनना शुरू करें तो हमें पता है इसमें तीन ट्राइंगल्स आएंगी, क्योंकि हमें ट्रिक पता है और हमें पता है कि जब भी एक लाइन किसी के ऐसे ट्राइंगल के बीच में खींची जाए तो उसमें तीन ट्राइंगल्स आपकी बन जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं देखना है, अगर आपने इसको प्रैक्टिस अच्छे से किया तो आपको भी पता है यहाँ पे इस वाली ट्राइंगल में आपकी टोटल तीन ट्राइंगल्स बन जाएंगी, ये तीन हो जाएंगी। अब इस साइड में देखें, इस साइड में भी सेम यही ट्राइंगल आपकी बन रही है, तो इसका मतलब कि यहां पर भी इस ट्राइंगल में तीन आपकी टोटल ट्राइंगल्स बनेंगी।
ठीक है। उसके बाद ये दो सोल्व हो जाएंगी। उसके बाद हमारे पास अगर इस ट्राइंगल को हम देखें, ठीक है, ये वाली जो ट्राइंगल है इसको अगर हम देखें तो ये कैसे बन रही है हमारे पास, इस तरह से बन रही है। तो अगर इस तरह से कोई लाइन अगर किसी एक ट्राइंगल में खींची जाए तब भी हमारे पास कितनी ट्राइंगल्स बनेगी, तीन ट्राइंगल्स बनेगी। तो यहाँ पे इस वाली ट्राइंगल में आपकी टोटल कितनी ट्राइंगल्स बन जाएंगी, तीन बन जाएंगी। प्लस उसके बाद यहाँ पे इस साइड में भी हमारे पास सेम ट्राइंगल ये बन रही है, तो यहाँ पर भी आपकी टोटल तीन ट्राइंगल्स बनेगी। ये यहाँ तक हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आप देखिए एक ये वाली बड़ी ट्राइंगल बन रही है, ठीक है, ये वाली बड़ी ट्राइंगल बन रही है, लेकिन यहाँ से एक लाइन यहाँ को भी क्रॉस हो रही है, तो ये किस तरह से हमारी एक ट्राइंगल बन रही है, तो यहाँ पे एक इस तरह से ट्राइंगल बन रही है हमारे पास, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से अगर कोई ट्राइंगल आपके पास है तो उसमें भी टोटल आपकी कितनी ट्राइंगल्स बनती हैं, तीन ट्राइंगल्स। तो ये वाली यानी कि जो बड़ी ट्राइंगल है इसमें भी आपकी टोटल कितनी ट्राइंगल्स बनेगी, तीन बनेंगी, ठीक है। उसके बाद प्लस ये वाली हो गई, तो इसी तरह से दूसरी भी हमारे पास है एक ये वाली, ठीक है, दोनों साइड में आपका सेम चला हुआ है, तो इसमें भी आपकी टोटल कितनी ट्राइंगल्स बनेगी, ठीक है, इसको हम पूरी को ले लें, ठीक है, तो इसमें भी हमारे पास टोटल तीन ट्राइंगल्स बनेगी, ये हो जाएगा। उसके बाद एक और कौन सी ट्राइंगल बन रही है आपके पास, एक ये वाली ट्राइंगल आपके पास बन रही है, ठीक है, प्लस यहाँ पे वन आ जाएगा। उसके बाद प्लस और कौन सी ट्राइंगल आपके पास बन रही है, ठीक है, यहाँ पे इसके ऊपर की अगर हम देखें तो सिर्फ यहाँ पे एक, एक और एक, यानी कि टोटल यहाँ पर भी तीन आपकी ट्राइंगल्स बन रही हैं। उसके बाद देखिए, उसके बाद फिर से हमारे पास यहाँ पे इस लाइन को अगर हम देखें, इस लाइन के ऊपर यहाँ पे हमारे पास एक बड़ी ट्राइंगल बन रही है, ये वाली ट्राइंगल, और इसमें भी हमारे पास एक लाइन जो है इसके बेस, अगर इसको बेस हम मान लें तो यहाँ से यहाँ तक एक बेस से एक लाइन आ रही है, यानी कि इस वाली ट्राइंगल में अगर आपकी ट्राइंगल्स काउंट करें तो टोटल आपके पास तीन ट्राइंगल्स आएंगी, ठीक है। प्लस उसके बाद आपकी एक ये वाली ट्राइंगल आ जाती है, ठीक है, ये वाली ट्राइंगल भी यहाँ पे सेम है, जैसे यहाँ पे है वैसे ही सेम यहाँ पे है, ठीक है, तो यहाँ पर भी आपकी टोटल तीन ट्राइंगल्स बन जाएंगी। तो ये हमारे पास टोटल ट्राइंगल्स बन जाएंगी। अगर आपने ये वाली आपको ट्रिक्स नहीं पता है कि अगर इस तरह की कोई ट्राइंगल है तो उसमें कितनी ट्राइंगल्स बनेगी, आप इसको बहुत ज़्यादा टाइम लगाएंगे और अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो अब हम इनको ऐड कर लेते हैं, थ्री प्लस थ्री यहाँ पे सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन, यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन, यहाँ पे ट्वेंटी टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव और थ्री आपका आ जाएगा ट्वेंटी एट। तो यानी कि इस अगर सर्कल में हम देखें तो टोटल आपके पास 28 ट्राइंगल्स बन रही हैं, ठीक है। करने में हमारे पास चाहे उसको ज़्यादा समय लगे, लेकिन अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसको महज आपके 30 या 40 सेकंड के अंदर निकाल पाएंगे। क्योंकि अगर आपको ये पता है कि इस तरह से अगर कोई ट्राइंगल है और उसके अंदर एक लाइन है तो आपको पता है यहाँ पे तीन ट्राइंगल्स बनेगी, दूसरी साइड भी सेम है, तीन ट्राइंगल्स बनेगी, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है। उसके बाद बड़ी ट्राइंगल्स की बात करें उनमें भी हमारे पास यहाँ पे देखिए, अगर इस ट्राइंगल में देखें तो यहाँ पर भी तीन तीन ट्राइंगल्स बन रही हैं। तो इस तरह से आप आसानी से इसको तभी कर पाएंगे जब आपने इनको प्रैक्टिस किया होगा। तो आज की वीडियो में बस हम इतना ही करेंगे। आप जरूर ऐसे क्वेश्चंस को रोज आप एक एक क्वेश्चन इस तरह का करेंगे, आपको रीजनिंग में कभी दिक्कत नहीं आएगी किसी भी एग्जाम में। तो आप जरूर अच्छे से करते रहिए। Thank you.